प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़तुमा सागर में ग्यारह एकड़ भूमि पर लगभग सौ करोड़ की लागत से आकार लेने वाले संत शिरोमणि गुरुदेव श्री रविदास जी के स्मारक और मंदिर का वैदिक मंत्रोच्चार के साथ भूमि पूजन कर शिलान्यास किया। उन्होंने शिला पट्टिका का अनावरण भी किया और मंदिर की प्रतिकृति का अवलोकन किया। भूमि पूजन से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने विभिन्न संप्रदायों के साधु संतों का अभिवादन किया। इसी के साथ प्रदेश के पांच स्थानों से प्रारंभ की गई समरसता यात्रा का भी समापन हुआ। शिलान्यास अवसर पर राज्यपाल श्री मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, वन मंत्री कुंवर विजय शाह, राजेंद्र सिंह, नरयावली विधायक इंजीनियर प्रदीप लारिया, सागर नगर विधायक शैलेंद्र जैन, गौरव सिरोठिया सहित मंत्री, सांसद, पदाधिकारी, कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित रहे। उल्लेखनीय है कि फरवरी माह में ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने समरसता के प्रणेता श्री संत रविदास जी के भव्य और दिव्य रूप में स्मारक और मंदिर निर्माण कराने की घोषणा की थी। प्रधानमंत्री द्वारा आज किए गए शिलान्यास के बाद अब भव्य और अलौकिक मंदिर बनेगा। यह मंदिर नागर शैली में दस हजार वर्ग फुट में बनेगा, जहां इंटरप्रिटेशन म्यूजियम भी बनेगा। संस्कृति और रचनात्मकता के साथ संत रविदास के कृतित्व व्यक्तित्व को प्रदर्शित करने वाला संग्रहालय भी इस परिसर में बनना है। संग्रहालय में चार गैलरी बनेगी, जिनमें भक्ति मार्ग, निर्गुण पंथ में योगदान, संत जी का दर्शन और उनके साहित्य समरसता का विवरण रहेगा। लाइब्रेरी के अलावा संगत हॉल, जलकुंड, भक्त निवास भी बनेगा, जो आध्यात्मिक और आधुनिक सुविधाओं से युक्त होगा। भक्त निवास में देश विदेश से संत रविदास के अनुयायी और अध्येता आएंगे, जिन्हें संत जी के जीवन से प्रेरणा मिलेगी। पंद्रह हजार वर्ग फीट में भोजनालय का निर्माण होगा। मंदिर में दो भव्य प्रवेश द्वार होंगे। सी सी टी वी कैमरे और लाइटिंग की व्यवस्था रहेगी। वास्तु और विन्यास अनुसार संत रविदास जी का मंदिर आध्यात्म कला संग्रहालय भी होगा, जो श्रद्धा, आस्था और भक्ति का अभूतपूर्व स्थल होगा। दार्शनिक और अध्येता और जिज्ञासु भी देश विदेश से आएंगे। संत रविदास जी का कृतित्व, व्यक्तित्व और दर्शन पूरी दुनिया के लिए प्रेरणादायी होगा। सागर से संजय तिवारी की रिपोर्ट।